भगवान शीराम की ये नगरी है अज्जा और यहाँ पे भव मंदिक करने बान को हैं ऐसे में प्रखाश पर मनाय जा रहा थे गुरू जी जी क्या कहेंगा मैं घर्दीप सिंग नामदारी मंदी हिमाचत रहा हूँ दुवान शीरी राम जी को हम सिख अपना अराध्य मानते हैं इसलिए प्राण प्रतिष्टा के समय उससे पहले हमारे गुरू जी का अदेश थाकू दिलीप सिंग जी का अदेश के अनुसार हम 14 जनवरी से आयोध्या में राम लला के जो भगत राम जी के दर्शन करने के लिए आ रहे हैं उनके लिए निरंतर सुबा शाम का भोजन की विवस्ता यहां कर रहे हैं हम नामधारी सिख सत्गुरू राम सिंग जी के अन्याई हैं और सत्गुरू राम सिंग जी गुरू नानक देव जी और श्री राम चंदर जी का ही रूप मानते हैं क्योंकि गुर्वानी के अनुसार त्रेते सत्कुरु राम जी रारा राम जपे सुख पावे क्योंकि हमारा जो वाहिगुरु मंतर है वो इनी चार शवश्वश्द लिया है जो सत्युग में बामन देव जी हुए हैं त्रेते में हमारे जो राम जी हुए हैं दौपर में क्रिशन जी हुए हैं कल्यूग में सत्कुरु रानक देव जी हुए हैं उन चारों के नाम से ही हमारा वाहिगुरु मंतर बनता है तो इसी अनुसार हम भगवान राम जी को अपना रद्ध्य मानते हैं और वो हमारे लिए पूजनिक हैं औ बापसी पर वो अपने अनुयाईयों को जैसे हनुमान जी को उन्होंने प्रशाद के रुबे मोती दिये तो हनुमान जी ने अपने मोती को फैंक दिया उन से पूछा गया भी आपने मोती क्यों फैंका उन्होंने कहा इस पे भगवान राम का नाम नहीं लिखा तो ये मेरे किसी काम का नहीं है तो भगवान राम जी ने बोला भी हनुमान आप क्या चाते हैं तो हनुमान जी ने कहा भी भगवन आप अगर मुझे देना चाते हैं तो जब भी आप इस दुनिया में इस धर्ती पे अवतार धारन कीजिए मुझे मेरे को अपने साथ में लेके आईए तो जो हमारे विश्कर्मा जी हैं उनके पुतर नरो नील जिनोंने जो पत्थर दरिया में फैंकते थे वो पत्थर तरने लग जाता था पुल का निर्मान किया तो जब उन्होंने अपने भगवान राम जी से वरदान मंगा तो उन्होंने कहा कि हमें भगवान ये वरदान दीजि वो राम सिंग होगा तो इसलिए हम भगवान राम जी को अपने सत्गुरू राम जी का ही रूप मानते हैं तो इसी फ्लक्ष पर हम अयोध्या में सारे नामदारी कठे होकर आज बसंत मंचमी के दिन भगवान राम जी के साथ-साथ अपने सत्गुरू राम सिंग जी का दिन मन ना रहे हैं धन्यवाद हमारा हर्दीप सिंग नाम धरी मंडी हमाचल से